जय हिंद। Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस नए वीडियो में दोस्तों मैं फिर से लेकर के आया हूं रिजनिंग का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक विलुप्त संख्या को ज्ञात करना, अर्थात पद का अगला क्रम क्या होगा उसको निकालने का ट्रिक हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। और इस वीडियो सीरीज़ का दोस्तों ये ग्यारहवां नंबर का पार्ट है। अगर आप अन्य पार्ट नहीं देखे हो तो मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, साथ ही साथ प्लेलिस्ट में भी उसको सजो करके रखा है। तो जब भी दोस्तों आप को मौका मिले आप उसको ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि यहाँ से दोस्तों आपका नंबर जो है पक्का होने वाला है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर कोई भी आप कंपटीशन के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, C G P S C, Vyapam, S S C का हो गया, पुलिस भर्ती का हो गया, या फिर कोई भी वन विभाग का हो गया, तो उसमें रिजनिंग से रिलेटेड प्रश्न पूछा जाता है। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों हमारे सामने है पहला प्रश्न। देखिए प्रश्न दिया गया है दो, छः, बारह, बीस और तीस, उसके बाद आने वाला अगला क्रम क्या होगा हमको ये बताना है। ऑप्शन दिया हुआ है इकचालीस, बयालीस, तिरालीस और चालीस। तो आप भी इसमें सोचिए, दिमाग लगाइए और नीचे कमेंट बॉक्स खाली है, बिल्कुल कमेंट करके जरूर बताइए। तो चलिए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। तो देखिए यहाँ पास कितना आया है दोस्तों, दो के बाद कितना आ गया, छः आ गया, मतलब इसमें कितना जोड़ा है दोस्तों, चार जोड़ दिया गया है, ठीक है। उसके बाद अगर हम लोग देखें छः के बाद दोस्तों बारह आया है, मतलब कितना जोड़ दिया गया है इसमें, छः जोड़ दिया गया है। उसके बाद बारह के बाद कितना आप देख रहे हैं दोस्तों, बारह के बाद बीस जो बीस आया है, बीस मतलब कितना जोड़ दिया गया है इसमें, आठ जोड़ दिया गया है, ठीक है। अब बीस के बाद कितना आया है, तीस आया है, तो मतलब इसमें कितना जोड़ दिया गया है दोस्तों, दस जोड़ दिया गया है। मतलब अगर इसका हम लोग क्रम देखें तो सब में क्या हो रहा है, दो की वृद्धि हो रहा है और जोड़ते जा रहा है। तो आने वाला अगला पद क्रम क्या हो जाएगा, अगर मैं दस में फिर से दो जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा दोस्तों, बारह की इसमें कितना करना पड़ेगा मेरे को, जोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पास जो है कितना आ जाएगा दोस्तों, दस, तीस है, तीस में से मैं बारह बारह जोड़ दूंगा तो कितना हो जाएगा, बयालीस हो जाएगा। तो बयालीस के लिए क्या हो जाएगा, अगला क्रम हो जाएगा। तो बयालीस हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कितना सिंपल सा प्रश्न था, बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था, है ना दोस्तों, क्योंकि इस तरीके का प्रश्न पूछा जाता है। अगर आप इसमें एक पैटर्न को समझ लेते हो तो क्वेश्चन आपका बहुत ही कम समय में सॉल्व हो जाता है। इससे भी और सरल होता है दोस्तों आपका जो अल्फ़ाबेट वाला होता है ना, जिसमें क्या दिया रहेगा, ए बी सी दिया है, अगला क्रम में क्या दिया है दोस्तों, बी सी डी दिया है, है ना, और उसके अगला क्रम में क्या होगा ये आपको बताना है। तो इस तरीके का अल्फ़ाबेट वाला रहता है, बहुत ही सरल होता है। इसके से ज़्यादा कठिन कौन सा होता है दोस्तों, जिसमें से हमको गलत पद को ढूंढना रहता है। तो इससे थोड़ा जटिल हो जाता है जिसमें हमको गलत पद को ढूंढना रहता है। इसमें पूरा क्रम दे दिया रहेगा, एक अंक ऐसा रहेगा जो पैटर्न के बीच में क्या आएगा उसमें गलत बैठेगा, तो उसको हमको ढूंढना रहता है। तो वो लुप्त पद को मतलब जो गलत पद है उसको ज्ञात करने वाला एक टॉपिक है, उसको मैं नेक्स्ट पार्ट में लाऊंगा, तो उसका भी आपका प्रिपरेशन हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है दोस्तों, दस, सात, छः, आठ, पाँच, चार। तो यहाँ पर देख सकते हो पहले दस है, फिर सात हो गया, सात के बाद क्या हुआ, फिर कम हुआ, उसके बाद क्या हो गया, फिर बढ़ गया, फिर कम हो गया, फिर कम हो रहा है। तो इस तरीके से क्रम इसमें देख लेते हैं कि इसमें आखिर में क्या हो रहा है, ठीक है। तो इसमें अगर हम लोग पैटर्न की देखने की बात करें दोस्तों, इसमें किस तरीके से परिवर्तन हो रहा है, थोड़ा सा आप भी दिमाग लगाइए, है ना, और बनाने की कोशिश कीजिए। ऑप्शन दिया हुआ है तीन, सात, छः और दस। तो यहाँ पास क्या आ जाएगा, तो देखिए यहाँ पास जो है दोस्तों दूसरा पद जो है पहले पद से तीन कम है, मतलब जो दूसरा पद है वो दोस्तों वो पहले पद से कितना, मतलब मतलब क-, अ, कितना वो हो रहा है इसमें, अगर हम लोग देखें स्पष्ट रूप से ये वाला, ठीक है। तो पहला पद जो है दोस्तों दूसरे मतलब पद से कितना कम है, तीन कम है, ठीक है। तो यहाँ पास क्या हो गया, माइनस तीन हो गया। अब उसके बाद देखिए यहाँ पास क्या हो, सात से कितना हो गया, फिर से एक हो रहा है, मतलब क्या हो जाएगा इसमें तीन कम होने के बाद जो है दोस्तों इसमें कितना कम हो रहा है, एक कम हो गया, तब क्या आया, छः आया। छः इसके बाद दोस्तों क्या हुआ, छः सात आठ, कितना जोड़ा दोस्तों इसमें दो जोड़ दिया गया, तो क्या आ गया, आठ हो गया। अब आठ हमें दोस्तों पाँच लाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, फिर से माइनस तीन करना पड़ेगा, फिर क्या हो जाएगा, फिर पाँच से कितना हो गया, चार हो गया, तो फिर से कितना हो गया, माइनस वन हो गया। मतलब देखिए यहाँ पास माइनस तीन माइनस वन प्लस टू किया जा रहा है, फिर minus one minus three minus one, मतलब अगला क्रम जो होगा क्या होगा, प्लस टू का होगा। मतलब चार में से क्या करूंगा मैं, दो जोड़ दूंगा, तो चार और दो कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। तो आने वाला अगला क्रम क्या हो जाएगा, छः। तो छः हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, छः ऑप्शन क्या हो जाएगा, option number C is a correct answer हो जाएगा। आप क्रम देखिए यहाँ पास दस से सात होने में क्या लगा उसको, माइनस तीन हुआ, फिर माइनस वन हो गया और फिर प्लस टू कर दिया गया, मतलब माइनस तीन फिर यहाँ पास से हुआ, फिर, फिर माइनस वन हो गया, उसके बाद क्या हो गया, प्लस टू हमको करना है, ठीक है। सिंपल सा था, आसानी से आप बना लोगे। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, चार नौ तेरह बाईस क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पास क्या आएगा, पैंतीस चौवालीस छत्तीस या अड़तीस। क्वेश्चन है, अच्छा है, दिमाग लगाइए, आसानी से बन जाएगा। तो देखिए इसमें तो क्या करते हैं, यहाँ पर जो प्रश्न दिया है पैटर्न के आधार पर अगर हम लोग देखें, है ना, तो यहाँ पास क्या हो जाएगा दोस्तों, सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे कि इसमें जो संख्या का क्रम दिया है उसमें किस तरीके से हो रहा है। तो इसमें क्या हो रहा है, सब में बढ़ोतरी देखने को मिल रहा है, कहीं पास अप डाउन अप डाउन नहीं हो रहा है, मतलब प्रत्येक संख्या जो है पहली संख्या के योग के बराबर है, ठीक है। किस तरीके से दोस्तों, तो अगर मैं पहली संख्या अगर ये दूसरी संख्या अगर इसको मैं जोड़ दूँ, नौ चार कितना होता है दोस्तों, तेरह होता है, ठीक है, तेरह हो गया। अब तेरह में अगर मैं नौ नौ जोड़ देता हूँ, है ना, तो तेरह में कितना जोड़ दिया मैं, नौ जोड़ दिया, तो कितना आ जाएगा, बाईस आ जाएगा। तो बाईस में मैं फिर से अगर तेरह जोड़ दूंगा तो इस क्वेश्चन मार्क की जगह क्या आएगा, हमको ये पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए जोड़ देते हैं, तो ये हो गया तेरह और ये हो जाएगा बाईस, तीन दो कितना हो गया पाँच, और ये एक और दो कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा। कितना आया दोस्तों, पैंतीस। तो पैंतीस हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ए ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, इसके लिए करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए सिंपल सा था ना, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ठीक है। चलिए प्रश्न है दिया हुआ है तीन दस इकतीस और चौरानवे, तो अगले वाला अगला क्रम क्या होगा हमको ये बताना है। ऑप्शन दिया है दो सौ तिहत्तर, दो सौ तिरासी और दो सौ तिरानवे या फिर तीन सौ। तो देखिए यहाँ पास पदों की जो संख्या है वो क्या है, लगातार बहुत बड़ी संख्या में बढ़ रहा है। तीन से क्या हुआ दस, दस से इकतीस, इकतीस से डायरेक्ट चौरानवे, और चौरानवे के बाद देखिए ऑप्शन कितना बड़ा बड़ा दिख रहा है, मतलब कहीं ना कहीं इसमें क्या हो रहा है, गुणा हो रहा है, ठीक है। इस चीज़ को आप देखिए कहीं ना कहीं क्या हो रहा है, इसमें गुणा हो रहा है। तो अगर मैं इसका पैटर्न अगर मैं बात करूं तो ये किस तरीके से हो रहा है दोस्तों, तो यहाँ पर देखिए पहला तो तीन है, अगर मैं तीन में क्या कर देता हूँ दोस्तों, तीन का गुणा करके एक जोड़ देता हूँ, ठीक है। तीन में कितना का गुणा किया मैंने, एक, तीन का गुणा किया और एक जोड़ देता हूँ तो कितना मुझे मिलता है, दस मिल गया, ठीक है। तीन में मैंने तीन का गुणा किया और एक ला दिया, ठीक है। अब क्या मिला मुझे दोस्तों, दस मिल गया। अब दस में फिर से क्या करूंगा दोस्तों, मैं फिर से तीन का गुणा करके एक जोड़ दूंगा तो कितना मिल जाएगा मुझे, दस तिया तीस और एक इकतीस, मतलब सभी पदों क्रम में देखिए अब इकतीस है, उसके बाद क्या करूँगा, चौरानवे लाना है तो मुझे इसमें फिर से कितने का गुणा करना पड़ेगा दोस्तों, तीन का गुणा करना पड़ेगा। फिर तीन का गुणा करने के बाद एक जोड़ दूंगा तो क्या आ जाएगा, मेरा चौरानवे आ जाएगा। मतलब प्रत्येक पदों को तीन से गुणा करने पर जो है एक करने के बाद एक जोड़ने पर हमको अगला पद मिल रहा है। जैसे मैंने तीन में क्या किया, तीन का गुणा किया, मतलब तीन गुणा तीन किया और कितना जोड़ दिया, एक जोड़ दिया, कितना आया दोस्तों, तीन त्रिक नौ और एक दस, दस आ गया। अब इसी है ना दस आ गया। अब दस में से फिर क्या करूँगा मैं, तीन का गुणा करके दोस्तों क्या कर दूंगा, फिर एक जोड़ दूंगा, तो दस या तीस हो गया और तीस और एक कितना हो जाएगा, ये इकतीस आ गया, यही इकतीस दिया है। अब इकतीस में देखिए फिर से मैं क्या करूँगा, तीन का गुणा करके एक जोड़ दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तीस तिया नब्बे हो गया हो जाएगा और तीन कितना हो जाएगा, तिरानवे, तिरानवे और एक कितना हो जाएगा, चौरानवे। कितना आया दोस्तों, चौरानवे आ गया। अब देखिए चौरानवे में मैं क्या करूँगा, तीन का गुणा करके एक जोड़ दूंगा, ठीक है। तो चार तीन कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा, बारह का दो हासिल आया एक, नौ दुनिया अठारह, नौ तीन सत्ताईस और एक कितना हो जाएगा, अट्ठाईस हो गया और प्लस एक मतलब क्या हो जाएगा, दो सौ बयासी धन एक करूँगा तो क्या हो जाएगा, दो सौ तिरासी हो जाएगा। तो दो सौ तिरासी हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था, चुटकियों में आसानी से सॉल्व हो जाएगा। बस इसको समझने की देरी है कि आखिर में इसमें बढ़ोतरी क्या हो रहा है। तो सबसे पहले हमको देखना है, जब भी इस तरीके का प्रश्न आएगा तो हमको क्या करना है, पहले गुणा करके देखना आखिर हमको तीन को दस बनाना है तो किस तरीके से बनेगा, और उसी तरीके से रूल इसमें फॉलो होना चाहिए जो नेक्स्ट हम लोग बना रहे हैं उसमें, ठीक है। अगर नहीं बन रहा है तो उस तरीके से दोस्तों आप बनाने की कोशिश कीजिए, ठीक है। अगर नहीं बन रहा है तो आप भी ज़्यादा क्वेश्चन है आप उनको सॉल्व कीजिए, एक ही क्वेश्चन को आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है, नहीं तो आप सिर्फ एक ही क्वेश्चन के चक्कर में बाकी क्वेश्चन छूट जाएगा आपसे, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, आप इसको बनाइए पाँच तीन छः दो सात एक, मतलब क्या हो रहा है इसमें क्रम जो है क्या हो रहा है, अल्टरनेट हो रहा है। तो ज़रूरी नहीं है कि ये क्या हो तीन के बाद दस हो, दस के बाद सीधा इकतीस में परिवर्तन हो, इकतीस से चौरानवे में। कई बार हमको देखने को मिलता है पदों में अंतर, तो यहाँ पर आपको स्पष्ट रूप से देखने को मिल रहा होगा एक एक संख्या के बाद, पाँच के बाद क्या हो, एक की संख्या के बाद मैं अगर देखूँ तो छः आ रहा है, छः के एक संख्या के बाद देखूँ तो सात आ रहा है, तो इस एक संख्या के बाद देखूँगा तो क्या आएगा, आठ आ जाएगा। उसी तरीके से क्रम देखिए, यहाँ पास तीन का एक, एक कम हुआ तो दो आया, दो के बाद एक कम हुआ तो एक आया, फिर एक कम कर दूंगा तो कितना मिल जाएगा मुझे, जीरो मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से अगला क्रम क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। अगर उसके बाद अब भी और क्रम पूछा रहता तो जीरो आता वहाँ पास, ठीक है। सिंपल सा प्रश्न था ना, तो ये ऑप्शन नंबर सी इसके लिए क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं next question, question number six है, बहुत ही सिंपल सा, आप इसको भी बनाने की कोशिश कीजिए। One two two five three ten, तो आने वाला क्रम क्या होगा, बारह आठ सात या चार, ठीक है। सिंपल सा प्रश्न है, बनाने की कोशिश कीजिए। ये वाला प्रश्न बहुत बार पूछा जा चुका है बहुत सारे कंपटीशन एग्जाम में, ठीक है। तो ये किस तरीके से बन रहा है दोस्तों, यहाँ पास देखिए क्रम जो है एक और है ना, यहाँ पास और एक, मतलब कहा जाए तो यहाँ पर जो क्रम है देखने को मिल रहा है वो क्या हो रहा है, एक श्रेणी क्रम में देखने को मिल रहा है। जो दूसरा पद जो है एक दो तीन के क्रम में है तथा शेष पद जो है विपरीत क्रम में आपको देखने को मिल रहा हो, ठीक है। मतलब आ, कहा जाए तो एक और दो है ना, तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, दो एकम दो और दो दूनी चार, एक कितना हो गया पाँच। उसके बाद क्या हो जाएगा, क्रम हमको देखने को मिल रहा है। तो किस तरीके का क्रम इसमें और भी बन सकता है आप उसको देखिए।
तो यहाँ पास वही क्रम हमको देखने को मिल रहा है। देखिए एक है, एक के बाद क्या आ गया, दो आ गया, दो के बाद कितना आया, तीन आया, तो तीन के बाद अगला क्रम क्या हो जाएगा, चार का होगा। सिंपल सा है, ठीक है। तो चार हमको डी ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा है, आप इसको बनाने की कोशिश कीजिए। तो देखिए सात है, तो देखिए सातवां नंबर का प्रश्न है, minus one zero seven three eight, उसके बाद क्वेश्चन मार्क है। तो यहाँ पास क्या आएगा हमको ये बताना है, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए यहाँ पास जीरो है, यहाँ पास माइनस वन है, तो इसमें परिवर्तन क्या हो रहा है कि दो लगातार पदों का अंतर जो है क्रमशः दो अधिक हो जाता है, ठीक है। मतलब क्या हो रहा है, दो अधिक हो जा रहा है सब में से इसमें का अंतर, ठीक है। मतलब अगर इन दोनों का जो अंतर है उसमें से क्या हो रहा है, इसमें दो अधिक हो रहा है, ठीक है। थोड़ा सा और क्लियर कर देता हूँ कि दो लगातार पदों का जो अंतर है क्रमशः दो अधिक हो जाता है। तो किस तरीके से हो जाता है दोस्तों, चलिए यहाँ पर समझ लेते हैं। तो यहाँ पास दोस्तों दो पदों के बीच को हमको अंतर पहले निकालना है, उसके बाद पदों में क्या करना है, दो दो की वृद्धि कर देना है। अगर माइनस वन और जीरो के बीच अगर मैं अंतर देखूं तो हमको एक का अंतर यहाँ पास देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पास एक के अंतर में अगर मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ पास अगर मैं क्रम के अनुसार जोड़ देते हैं, कितना मिल जोड़ेंगे, दो जोड़ना है, तो क्या मिलेगा मुझे, तीन मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पास उसी तरीके से मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पास तीन आ गया, यहाँ तक आपको समझ आ गया। अब उसी क्रम में देखिए जीरो और तीन है, इसके बीच के अगर मैं अंतर की बात करूँगा तो कितना आ जाएगा, तीन अंतर आएगा। चूँकि हमने पहली बार में कितना जोड़ दिया था दोस्तों, दो जोड़ दिया था, तो अब हम कितने बार इसमें अगला जो क्रम होगा वो उसमें हम लोग कितना जोड़ेंगे, यहाँ पास पाँच जोड़ देंगे। तो क्या हो जाएगा, यहाँ पास अंतर में हमने क्रम को बढ़ाते हुए तो पाँच तीन कितना हो गया, यहाँ पास आठ हो गया, ठीक है। अब आठ इन दोनों के बीच अगर हम लोग अंतर देख रहे हैं, है ना, अब अगला पद निकालने के लिए अंतर देख रहे हैं पाँच और तीन, ठीक है। तो यहाँ पास अंतर कितने का है, पाँच का है, तो हम अगले पद में हम कितना जोड़ देंगे दोस्तों, सात जोड़ देंगे, क्योंकि पहले पद में हमने पाँच जोड़ा था तो दूसरे पद में हम कितना जोड़ेंगे, सात जोड़ेंगे। तो सात और पाँच कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा। तो अगला क्रम जो होगा वो हमारे लिए क्या हो जाएगा, बारह हो जाएगा। Option number B is a correct answer हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन आपको अच्छे से क्लियर नहीं होगा, तो फिर से आपको बता दीजिए कमेंट करके, नेक्स्ट वीडियो में मैं इसको फिर से क्लियर करने की कोशिश करूंगा। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों यहाँ पास one zero three two five six, तो यहाँ पास अगला क्रम क्या होगा हमको ये बताना है, ठीक है। तो zero one three two five six मतलब जो दिया है क्रम उस अकॉर्डिंग अगर हम लोग देखें इसमें तो किस तरीके से ये सॉल्व होगा। ऑप्शन दिया है दोस्तों इसमें नौ आठ सात और दस, तो आप इसको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए तो किस तरीके से ये सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए इसमें पहले तीसरे और पांचवें पदों में क्या हो रहा है, दो दो का अंतर हो रहा है तथा शेष पदों में आपको दो अधिक होता देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। जो इसमें और इसमें है, उसके बाद इसमें और इसमें है, इसमें क्रम देखिए, ठीक है, दो दो का अंतर देखने को मिल रहा है। एक के बाद अगर मैं इसमें क्या कर रहा हूँ, दो जोड़ूंगा तो क्या आएगा, तीन आएगा, तीन में फिर दो जोड़ूंगा तो पाँच आएगा, पाँच में फिर दो जोड़ूंगा तो कितना आ जाएगा दोस्तों, यहाँ पास आ जाएगा सात आ जाएगा, ठीक है। उसी तरीके से अगर मैं क्रम देखूँ यहाँ पास का, तो ये जीरो है, जीरो में फिर मैंने दो जोड़ दिया तो क्या आ गया, यहाँ पास दो आ गया। अब दो में क्या जोड़ दिया, चार जोड़ दिया, फिर चार के बाद अगला क्रम जोड़ना था, ठीक है। तो चूंकि हमको ये आंसर मिल गया है, यहाँ पास क्या आ जाएगा, एक के बाद तीन, तीन के बाद पाँच, पाँच के बाद क्या आ जाएगा, सात आएगा, सात is a correct answer, ठीक है। चलिए नौ दस और ग्यारह क्वेश्चन आपको बनाना है, ये क्वेश्चन आपके लिए है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाक से और कमेंट करके इसको आंसर जरूर दीजिए दोस्तों आपको, क्योंकि जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आपके लिए क्या होगा, बेहतर होगा।
प्रश्न दिया है दो बीस चौहत्तर एक सौ दस और ऑप्शन दिया गया है इसके लिए अगला क्रम के लिए एक सौ पंद्रह, एक सौ बत्तीस, एक सौ चौवालीस और एक सौ बयासी। उसी तरीके से दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है one one eight four twenty seven nine और अगला क्रम हमको बताना है चार छः चौंसठ या फिर सोलह। तो उसी तरीके से ग्यारहवां नंबर का जो प्रश्न है वो क्या है, दो एक दो चार चार पाँच छः सात आठ आठ दस ग्यारह और क्वेश्चन मार्क। तो नीचे तीन क्वेश्चन आपके लिए है, आपको होमवर्क है क्योंकि दोस्तों आपको भी बनाना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, इस तरीके का प्रश्न पूछा जाता है तो ठीक है। और वीडियो अच्छा लगता है तो जो दोस्तों जरूर लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है अच्छे अच्छे वीडियो आपके लिए प्रोवाइड करने के लिए। और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ज़रूर ऑन कर लीजिए। और टेलीग्राम से दोस्तों इसका Pdf जो है आप आसानी से डाउनलोड कर लीजिए ताकि आप जो है प्रिपरेशन अच्छे से कर सकेंगे। तो चलिए दोस्तों, और इसके अलावा बहुत सारे वीडियो भी अपलोड कर दिया हूँ, आप चैनल पर देखते रहिए। और साथ ही साथ जो कैंडिडेट CG TET का एक प्रिपरेशन कर रहे हैं तो Abhyas online class उन सभी के लिए टीईटी का टेस्ट सीरीज लाया हुआ अभी भी चल रहा है रजिस्ट्रेशन, उसमें रजिस्ट्रेशन करा के अपना जो है दोस्तों टीईटी का एग्जाम दिलाने के लिए प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो बहुत ही कम कीमत पर आप जो है उसमें रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन करने के लिए सिंपल से आपको रजिस्ट्रेशन के लिए निन्यानवे रुपये का यूपीआई पेमेंट करना होगा। उसके लिए पर्टिकुलर वीडियो बना दिया हूँ कि आपको रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और आपको टेस्ट ऑफ सीरीज जो है कैसे प्रोवाइड होगा, आप कैसे आसानी से उसको दिला सकेंगे। तो चलिए उसको भी देख लीजिएगा आप। तो चलिए मिलते हैं दोस्तों नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।